नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे आज की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking news अपडेट्स के रूप में। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। प्रधानमंत्री मोदी आसियान समिट के लिए इंडोनेशिया रवाना, मेंबर देशों में यूपीआई लॉन्च होने की संभावना, इंडो पैसिफिक में चीनी दखल पर आ सकता है बयान। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी आज शाम आसियान इंडिया समिट में हिस्सा लेने के लिए इंडोनेशिया रवाना हुए। पीएम मोदी का यह दौरा भारत में नौ से दस सितंबर को होने वाली जी ट्वेंटी समिट से ठीक तीन दिन पहले है। पीएम मोदी ने रवाना होने से पहले कहा कि वे आसियान देशों के नेताओं के साथ भविष्य की पार्टनरशिप के बारे में चर्चा करने के लिए उत्सुक हैं। उन्होंने कहा कि आसियान देशों के साथ जुड़ना भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी का जरूरी हिस्सा है। इस विजिट के दौरान पीएम मोदी आसियान यानी कि associate of South East Asian Nations के सदस्य देशों से व्यापार और सिक्योरिटी जैसे अहम मुद्दों पर चर्चा करेंगे। समिट के दौरान आसियान देशों में यूपीआई लॉन्च होने की घोषणा की जा सकती है। दोस्तों, आसियान समिट पांच सितंबर से शुरू हो गई है और आठ सितंबर तक चलेगी। पीएम मोदी छह सात सितंबर को इस समिट में हिस्सा लेंगे। पीएम मोदी अठारहवीं ईस्ट एशिया समिट में भी शामिल होंगे। आसियान में Malaysia, Indonesia, Myanmar, Vietnam, Cambodia, Philippines, Brunei, Thailand, Laos और सिंगापुर शामिल हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आप विवाद पैदा ना करें, संसद के विशेष सत्र को लेकर सोनिया गांधी को संसदीय कार्य मंत्री का जवाब। दरअसल दोस्तों, मोदी सरकार ने संसद का विशेष सत्र बुलाया है जो 18 से 22 सितंबर तक चलेगा। हालांकि इस सत्र का एजेंडा क्या है इसको लेकर सरकार की ओर से जानकारी नहीं दी गई है। विपक्ष लगातार मांग कर रहा है कि सरकार इसका एजेंडा बताए। इसको लेकर सोनिया गांधी ने पीएम मोदी को चिट्ठी भी लिखी थी जिसमें विशेष सत्र का एजेंडा पूछा गया था। उन्होंने पत्र में कहा था कि विपक्ष को विशेष सत्र के एजेंडे के बारे में जानकारी नहीं है। आमतौर पर विशेष सत्र से पहले बातचीत होती है और आम सहमति बनाई जाती है। इसका एजेंडा भी पहले से तय होता है और सहमति बनाने के बनाने की कोशिश होती है। यह पहली बार है कि कोई बैठक बुलाई जा रही है और एजेंडा तय नहीं है, न ही सहमति बनाने का प्रयास किया गया है। उनकी इस चिट्ठी का जवाब अब संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने दिया है। प्रहलाद जोशी ने अपने पत्र में कहा कि संसद सत्र के संदर्भ में संदर्भ में प्रधानमंत्री को संबोधित अपने पत्र का संदर्भ लें। यह बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि आप हमारे लोकतंत्र के मंदिर के कामकाज का भी राजनीतिकरण करने और जहां कोई विवाद नहीं है वहां अनावश्यक विवाद उत्पन्न करने का प्रयास कर रही हैं। जैसा कि आपको विदित है, अनुच्छेद पिचासी के तहत संवैधानिक जनादेश का पालन करते हुए संसद सत्र नियमित रूप से आयोजित किए जाते हैं, जो प्रावधान करता है कि राष्ट्रपति समय समय पर संसद के प्रत्येक सदन को ऐसे समय और स्थान पर जो वह ठीक समझे अधिवेशन के लिए आहूत करेगा, लेकिन इसके एक सत्र की अंतिम बैठक और आगामी सत्र की प्रथम बैठक के लिए नियत तारीख के बीच छह महीने का अंतर नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, तमिलनाडु सीएम के बेटे बोले सनातन प्रथा का विरोधी, उदयनिधि के खिलाफ दिल्ली के बाद यूपी में एफआईआर।
कर्नाटक में भी शिकायत दर्ज। जी हां दोस्तों, तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन ने 2 सितंबर को चेन्नई में एक कार्यक्रम में सनातन धर्म को खत्म करने की बात कही थी। चार दिन बाद भी वह अपने बयान पर कायम है। चेन्नई में मीडिया से बातचीत में उदयनिधि ने कहा कि वह हिंदू धर्म के खिलाफ नहीं है, बल्कि जातिगत भेदभाव जैसी सनातन प्रथाओं के खिलाफ हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को संसद के इनोग्रेशन पर इन्वाइट नहीं करना इसका ताजा उदाहरण है। उधर स्टालिन के बयान पर दिल्ली के बाद अब यूपी में भी एफआईआर दर्ज हो गई है। वहीं बुधवार को कर्नाटक बीजेपी नेता नागराज नायक ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। वहीं अब कर्नाटक के गृह मंत्री जी परमेश्वर ने मंगलवार को हिंदू धर्म की उत्पत्ति पर सवाल खड़े कर दिए। परमेश्वर ने कहा कि हिंदू धर्म का जन्म कब हुआ, इसे किसने बनाया, इसके बारे में किसको पता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, भारत बड़ी वैश्विक भूमिका निभाने के लिए तैयार, प्रधानमंत्री के मनी कंट्रोल को दिए इंटरव्यू का संकेत। जी हां दोस्तों, भू राजनीतिक तनाव, जलवायु परिवर्तन और आर्थिक उथल पुथल से भरे इस कठिन समय में आगे का रास्ता क्या है। दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की पृष्ठभूमि में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मनी कंट्रोल के साथ इंटरव्यू न केवल भारत की वर्तमान अध्यक्षता पर उसकी सोच को उजागर करता है, बल्कि भारत के बारे में उनके दृष्टिकोण और हमारे देश को दुनिया को क्या प्रदान करना है इस पर भी प्रकाश डालता है। दरअसल दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने स्वीकार किया है कि हम एक नई बहुध्रुवीय विश्व व्यवस्था में रहते हैं, जहां हर देश अपने हितों का ध्यान रखेगा। फिर भी उन्होंने यह भी बताया कि भारत ने कई देशों का विश्वास अर्जित किया है जो सभी हमारे साथ साझेदारी करने के लिए उत्सुक हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि हम ऐसा करने में सक्षम हैं क्योंकि उनकी सरकार ने विकास और आर्थिक सुधारों पर ध्यान केंद्रित किया है और बुनियादी ढांचे के निर्माण पर जोर दिया है, जिसने समृद्ध लाभांश का भुगतान किया है। इन कारकों ने भारत को न केवल अपनी अर्थव्यवस्था को मजबूत करने के लिए सशक्त बनाया है, बल्कि देश को विभिन्न क्षेत्रों में वैश्विक समाधान पेश करने की क्षमता भी प्रदान की है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चीन बोला भारत के साथ संबंध स्थिर, जी ट्वेंटी अध्यक्षता का समर्थन किया, कहा रिश्ते मजबूत करने के लिए काम करेंगे। जी हां दोस्तों, चीन ने भारत की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी का समर्थन किया है। उन्होंने भारत के साथ द्विपक्षीय रिश्तों को भी स्थिर बताया। दरअसल दोस्तों, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के लिए भारत नहीं आ रहे हैं। उनकी जगह चीन के प्रधानमंत्री ली कियांग डेलीगेशन के साथ शामिल होंगे। बैठक से पहले मंगलवार को चीन के विदेश मंत्रालय ने बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि हमने हमेशा समिट के लिए भारत की मेजबानी का स्वागत किया है। हम सभी सदस्यों के साथ मिलकर इसे कामयाब बनाने के लिए काम करने को तैयार हैं। भारत और चीन के रिश्ते स्थिर हैं और हमने लगातार अलग-अलग स्तर पर बातचीत जारी रखी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, नाबालिग को गुजरात हाईकोर्ट ने दी अबॉर्शन की अनुमति। छह महीने की गर्भवती है 11 साल की पीड़िता, सगे पिता ने ही किया था दुष्कर्म। जी हां दोस्तों, गुजरात हाईकोर्ट ने बुधवार को 11 वर्षीय उस किशोरी को करीब 27 सप्ताह का गर्भ गिराने की अनुमति दे दी है, जिसके साथ उसके पिता ने ही दुष्कर्म किया था। जस्टिस समीर दवे ने वडोदरा के सयाजी राव अस्पताल की रिपोर्ट के बाद अपना फैसला सुनाया। पीड़िता की मां की याचिका पर कोर्ट ने चार सितंबर को मेडिकल जांच कराने का आदेश दिया था। अदालत ने अपने आदेश में कहा कि यह याचिका स्वीकार कर पीड़िता की गर्भावस्था आज से एक सप्ताह की अवधि के अंदर समाप्त करने का निर्देश दिया जाता है। अदालत ने कहा कि मेडिकल रिपोर्ट्स के अनुसार भ्रूण करीब सत्ताईस सप्ताह का है। हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को पीड़िता को ढाई लाख रुपए का मुआवजा देने का भी आदेश दिया है। इसमें से पचास हजार रुपए तुरंत अदा करने और बाकी के दो लाख रुपए उसके नाम पर बैंक में जमा करने का आदेश दिया गया है। अदालत ने अस्पताल को भ्रूण का डीएनए संरक्षित रखने का भी निर्देश दिया है, जैसा कि याचिकाकर्ता ने अनुरोध किया था। डेडियाना पाड़ा स्थित समृद्ध पुलिस थाने को पीड़िता का गर्भपात कराने के लिए वडोदरा स्थित अस्पताल ले जाने का निर्देश दिया गया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, परिणीति चोपड़ा और राघव चड्ढा की शादी का कार्ड हुआ वायरल, इस दिन होगा वेडिंग रिसेप्शन। जी हां दोस्तों, परिणीति चोपड़ा और राघव चड्ढा की शादी को लेकर खूब चर्चे चल रहे हैं। जब से उनकी सगाई हुई है उनकी शादी को लेकर सुर्खियां तेज हो गई है। अक्सर कपल को एक साथ स्पोर्ट किया जाता है। कुछ दिनों से उनकी शादी की डेट फाइनल होने की खबरें आ रही है। वहीं अब परिणीति और राघव की शादी का कार्ड सामने आ गया है। दरअसल दोस्तों सोशल मीडिया पर परिणीति चोपड़ा और राघव चड्ढा की शादी का कार्ड जमकर वायरल हो रहा है। इस कार्ड में लिखा है कि आशीर्वाद के साथ मिस्टर पी एन चड्ढा जी और मिसेज उषा और सचदेव अलका और सुनील चड्ढा आपको अपने बेटे राघव और परिणीता के रिसेप्शन लंच के लिए इनवाइट करते हैं। कार्ड में रिसेप्शन की तारीख 30 सितंबर लिखी गई है। वहीं वेन्यू ताज चंडीगढ़ लिखा है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बीसीसीआई की फैंस को बड़ी सौगात, विश्व कप 2023 से पहले किया ऐलान, चार लाख टिकटों की होगी बिक्री, अब मिलेगा खरीदने का मौका। जी हां दोस्तों, भारत में होने वाले आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप को देखने का मन बना रहे हैं तो बीसीसीआई ने आपके लिए खुशी की खबर दी है। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की तरफ से बुधवार को एक खास घोषणा की गई। बोर्ड अगले फेज के लिए करीब चार लाख टिकटों की बिक्री करने जा रहा है। भारत में इस साल टूर्नामेंट अक्टूबर नवंबर में आईसीसी वर्ल्ड कप खेला जाना है। पांच अक्टूबर से उन्नीस नवंबर के बीच इसका आयोजन किया जाना है। विश्व कप मुकाबलों के टिकटों की भारी मांग को देखते हुए भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई इस बहुप्रतीक्षित टूर्नामेंट के लगभग चार लाख टिकट जारी करेगा। बीसीसीआई द्वारा जारी प्रेस विज्ञप्ति में हालांकि यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि इन चार लाख टिकटों में भारत के मैचों के कितने प्रतिशत टिकट होंगे। अधिक से अधिक प्रशंसकों तक टिकटों की पहुंच बनाने के लिए यह कदम उठाया जा रहा है। विज्ञप्ति में कहा गया है कि दुनिया भर के क्रिकेट प्रेमी अब साल की सबसे बड़ी क्रिकेट प्रतियोगिता के लिए अपनी जगह पक्की कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अयोध्या बनेगा दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक हब, बत्तीस हजार करोड़ के प्रोजेक्ट, बीस फाइव स्टार होटल खुलेंगे, हर साल पहुंचेंगे बारह करोड़ भक्त। जी हां दोस्तों, रामनगरी अयोध्या सज रही है, संवर रही है। पांच से दस हजार करोड़ नहीं बल्कि बत्तीस हजार करोड़ से इसमें रामलला के मंदिर की लागत अलग है। सरकार का टारगेट अयोध्या को दुनिया का सबसे बड़ा धार्मिक पर्यटन हब बनाने का है। यह इसी से समझा जा सकता है कि खुद पीएम नरेंद्र मोदी इस पूरे प्रोजेक्ट पर नजर रखे हुए हैं। दरअसल दोस्तों मंगलवार को पीएम ने अयोध्या के डेवलपमेंट को लेकर दिल्ली में मीटिंग की। इसमें यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ, अयोध्या कमिश्नर और डीएम भी पहुंचे। मंथन हुआ कि आखिर कैसे अयोध्या को और सुंदर और बेहतर बनाया जाए। सियासी लोग इस पूरी कसरत को 2024 के आम चुनाव से जोड़कर देख रहे हैं। दरअसल दोस्तों अयोध्या में सरकार 320 करोड़ की लागत से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बना रही है। दो फेज में इसे बनाया जा रहा है। रनवे का काम लगभग पूरा हो चुका है। बिल्डिंग भी 80 तक तैयार हो चुकी है। पर्यटन विभाग के मुताबिक रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले एयरपोर्ट स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि जनवरी से पहले एयरपोर्ट के सेकेंड फ़ेज़ का निर्माण पूरा होने के बाद 700 से ज़्यादा यात्रियों को हैंडल किया जा सकता है। एयरपोर्ट से 15 मिनट में राम मंदिर पहुँचा जा सकता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, देश में आरक्षण तब तक जारी रहना चाहिए जब तक आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने दिया बड़ा बयान। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख मोहन भागवत ने बुधवार को कहा कि जब तक समाज में भेदभाव है तब तक आरक्षण जारी रहना चाहिए। यहां एक कार्यक्रम में बोलते हुए उन्होंने कहा कि भेदभाव अदृश्य होते हुए भी समाज में मौजूद है। उन्होंने कहा कि हमने अपने ही साथी मनुष्य को सामाजिक व्यवस्था में पीछे रखा है, हमने अपनी परवाह नहीं की और यह 2000 वर्षों तक जारी रहा। जब तक हम उन्हें समानता प्रदान नहीं करते तब तक कुछ विशेष उपाय करने होंगे और आरक्षण उनमें से एक है। इसलिए इस तरह का भेदभाव होने तक आरक्षण जारी रहना चाहिए। आरएसएस में हम संविधान में दिए गए आरक्षण को पूरा समर्थन देते हैं। आरएसएस प्रमुख ने आगे कहा कि यह मामला सम्मान देने से जुड़ा है, न कि केवल वित्तीय या राजनीतिक समानता सुनिश्चित करने के बारे में है। उन्होंने कहा कि अगर समाज के जिन वर्गों को भेदभाव का सामना करना पड़ा वे 2000 वर्षों तक पीड़ित रहे, तो हम जिन्हें भेदभाव का सामना नहीं करना पड़ा अगले 200 वर्षों तक कुछ परेशानियाँ क्यों नहीं झेलनी पड़े। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चीन में सरकारी अधिकारियों के आईफोन इस्तेमाल पर रोक, कहा दूसरे देशों के बने डिवाइस ऑफिस न लाएँ, देश में बने फोन का इस्तेमाल करें। जी हां दोस्तों, चीन ने अमेरिकी कंपनी एप्पल सहित दूसरे देशों के डिवाइस के यूज पर रोक लगा दी है। हालाँकि यह रोक केवल सरकारी अधिकारियों पर लागू होगी। अधिकारियों से कहा गया है कि वह ऑफिस में इन डिवाइसों को न लाएँ और न ही काम के लिए यूज करें। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने अपनी एक रिपोर्ट में यह दावा किया। चीन की सरकार ने अधिकारियों को देश में बने फोन्स को इस्तेमाल करने के लिए कहा है। रिपोर्ट के अनुसार चीन ने एप्पल के अलावा अन्य फोन मैन्युफैक्चरर का नाम नहीं लिया है। अभी तक एप्पल के एप्पल ने इसके बारे में कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी है। वहीं चीन की सरकार ने भी इस पाबंदी के बारे में ऑफिशियली तौर पर कोई भी जानकारी नहीं दी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट ने कूलिंग ऑफ पीरियड की मांग खारिज की। बॉम्बे लॉयर्स एसोसिएशन की मांग थी जज रिटायरमेंट के दो साल तक राजनीतिक पद पर नहीं रहे। जी हां दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने 6 सितंबर को रिटायर्ड जजों के राजनीतिक पद लेने से पहले दो साल का कूलिंग ऑफ पीरियड पूरा करने की मांग को खारिज किया। बॉम्बे लॉयर्स एसोसिएशन की मांग थी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों के रिटायरमेंट और राजनीतिक पद लेने में दो साल का अंतर जरूर होना चाहिए। जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस सुधांशु धूलिया की बेंच ने कहा कि रिटायर्ड जज को कोई पद लेना चाहिए या नहीं, यह उस जज की समझ पर ही छोड़ देना चाहिए। बेंच ने बताया कि वे इस मुद्दे पर नहीं जा सकते कि कोई जज लोकसभा में जा सकता है या राज्यसभा में। बेंच ने याचिका खारिज करते हुए कहा कि संविधान के आर्टिकल 32 के तहत इस विषय पर डायरेक्शन नहीं दिया जा सकता। कोई जज किसी पद को लेना चाहता है या नहीं, इस बात का फैसला उस पर ही निर्भर करता है। बेंच ने काउंसिल से पूछा कि बहुत सारे ट्रिब्यूनल ऐसे हैं जहाँ रिटायर्ड जज ही पोस्ट ले सकते हैं। चुनाव लड़ना या कोई दूसरा राजनीतिक पद लेने का फैसला सुप्रीम कोर्ट नहीं ले सकता। इसके बाद दोस्तों जाने अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही है या नहीं। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। शेयर बाजार में आज रही तेजी, सेंसेक्स 100 अंक बढ़कर पैंसठ हजार आठ सौ अस्सी पर बंद। टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स निफ्टी 50 का टॉप गेनर रहा। जी हां दोस्तों, बुधवार को शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली। सेंसेक्स 100 अंक की तेजी के साथ पैंसठ हजार आठ सौ अस्सी के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी में 36 अंक की मामूली तेजी रही है, उन्नीस हजार छह सौ ग्यारह के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 14 में तेजी और 16 में गिरावट देखने को मिली। वहीं दोस्तों निफ्टी 50 के टॉप गेनर और टॉप लूजर स्टॉक्स की बात की जाए तो टॉप गेनर्स में आज Tata consumer products, Divi's laboratory, Bharti Airtel रहे, जबकि टॉप लूजर्स में टाटा स्टील, हिंडाल्को इंडस्ट्रीज और एक्सिस बैंक रहे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जसवंत सिंह गिल बनकर दिल जीतेंगे अक्षय कुमार। मिशन रानीगंज का पोस्टर, मोशन पोस्टर जारी, इस दिन धमाल मचाएगा टीजर। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड में खिलाड़ी कुमार के नाम से पहचाने जाने वाले अक्षय कुमार काफी समय से सिर्फ फ्लो फिल्मों का ही हिस्सा बन रहे हैं। बीते दिनों आई उनकी फिल्म ओ एम जी लोगों का दिल जीतने में कामयाब हुई थी। अब अक्षय अपनी अगली फिल्म मिशन रानीगंज में नजर आने वाले हैं। हाल ही में फिल्म का पोस्टर सामने आया है, जिसने फैंस की एक्साइटमेंट को दुगना कर दिया है। दरअसल दोस्तों अक्षय कुमार के फैन उनकी हर फिल्म को लेकर काफी एक्साइटेड रहते हैं। अब उनकी फिल्म के इस धमाकेदार मोशन पोस्टर को देखने के बाद तो वह फिल्म की रिलीज को लेकर पहले से भी ज्यादा एक्साइटेड हो गए हैं। दरअसल दोस्तों अक्षय कुमार की यह मोस्ट अवेटेड फिल्म अक्टूबर तक रिलीज हो सकती है। इससे पहले अक्षय ओ एम जी टू में नजर आए थे। फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। बीते दिनों ही खिलाड़ी कुमार ने अपनी द ग्रेट इंडियन रेस्क्यू का खुलासा किया था, जिसका नाम बदलकर मिशन रानीगंज कर दिया गया है। एक्टर ने अपने इंस्टाग्राम पर फिल्म का मोशन पोस्टर जारी कर फैंस को बड़ा सरप्राइज दिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, खालिस्तानियों पर सुनक बोले किसी तरह का कट्टरवाद स्वीकार नहीं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर कहा ब्रिटेन के हित में होगा तो ही साइन करेंगे। जी हां दोस्तों, ब्रिटेन में खालिस्तानियों की भारत विरोधी हरकतों को लेकर प्रधानमंत्री ऋषि सुनक ने कहा है कि किसी भी तरह का कट्टरवाद स्वीकार नहीं है। विरोध करने का मतलब यह नहीं है कि इसके नाम पर हिंसा फैलाई जाए। हमारी सरकार बांटने वाली और हिंसक विचारधारा को काउंटर करने के लिए गंभीरता से भारत सरकार के साथ काम कर रही है। सुनक ने यह बात जी ट्वेंटी समिट में आने से तीन दिन पहले पीटीआई को दिए एक इंटरव्यू में कही। सुनक प्रधानमंत्री बनने के बाद पहली बार भारत दौरे पर आएंगे। सुनक ने ब्रिटेन के सिक्योरिटी मिनिस्टर से हुई भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर की बैठक का हवाला दिया। इसमें तय किया गया था कि ब्रिटेन खालिस्तानियों को काबू करने के लिए एक करोड़ रुपए खर्च करेगा। दरअसल दोस्तों मार्च में लंदन में भारतीय उच्चायोग पर हमले के बाद ब्रिटेन में खालिस्तानी समर्थकों की हरकतों को लेकर भारत में चिंताएं बढ़ गई है। तब भारत ने ब्रिटेन से सख्त कदम उठाने की मांग की थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, वैगनर को आतंकी संगठन घोषित करेगा ब्रिटेन, कहा प्राइवेट आर्मी के लड़ाके हिंसक, उन्होंने यूक्रेन अफ्रीका में जो किया वो दुनिया के लिए खतरा। जी हां दोस्तों, वैगनर चीफ प्रिगोजिन की मौत के बाद अब ब्रिटेन उनकी प्राइवेट आर्मी को आतंकवादी संगठन घोषित करने वाला है। बीसीसी बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक इस फैसले के बाद ब्रिटेन में इस वैगनर ग्रुप से जुड़ना या उनका समर्थन करना गैरकानूनी हो जाएगा। इसके लिए संसद में बिल भी लाया जा रहा है। इस ऑर्डर के तहत वैगनर की प्रॉपर्टी को आतंकवादियों की संपत्ति घोषित करने जब्त करके जब्त कर लिया जाएगा। ब्रिटेन की होम सेक्रेटरी सुएला ब्रेवरमैन ने कहा कि वैगनर ग्रुप रूस के राष्ट्रपति पुतिन का एक मिलिट्री टूल था। यह हिंसक और विनाशकारी है। यूक्रेन और अफ्रीका में उन्होंने जो किया वो दुनिया के लिए खतरा है। वैगनर की गतिविधियां अस्थिरता फैलाने वाली है जो सिर्फ रूस के राजनीतिक मंसूबों को साधती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मोदी के इंडोनेशिया दौरे के कार्ड पर भी भारत लिखा। थरूर बोले हम भी अपने गठबंधन को भारत कह सकते हैं, फुल फॉर्म भी बताई। जी हां दोस्तों, जी ट्वेंटी के इन्वेस्टिगेशन कार्ड में प्रेसिडेंस ऑफ भारत लिखने के बाद अब प्रधानमंत्री मोदी के ऑफिशियल दौरे पर भी इंडिया की जगह भारत लिखा गया है। मोदी बुधवार को बीसवें आसियान इंडिया सम्मेलन और अठारहवें पूर्वी एशिया सम्मेलन में भाग लेने के लिए इंडोनेशिया जाएंगे। पीएम के इस दौरे के कार्यक्रम से जुड़ा एक कार्ड बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने सोशल मीडिया एक्स पर शेयर किया, जिसमें प्राइम मिनिस्टर ऑफ भारत लिखा नजर आया। उधर कांग्रेस नेता शशि थरूर ने ट्वीट कर कहा है कि हम भी अपने गठबंधन को इंडिया से बदलकर भारत कर सकते हैं। वहीं कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि सरकार को ब्रिटिश शासन से कोई समस्या है तो उन्हें तुरंत राष्ट्रपति भवन छोड़ देना चाहिए। आजादी से पहले यह वायसराय हाउस था। नॉर्थ ब्लॉक और साउथ ब्लॉक को त्याग दें, सब भारत बना दो, सब खाली करा दो और जरूरत पड़े तो उसे गोले से उड़ा दो। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Pakistan versus Bangladesh Asia cup में भारत से भिड़ने को है तैयार पाकिस्तान, सुपर चार में बांग्लादेश को रौंदा। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान ने एशिया कप 2023 के सुपर चार में धांसू अंदाज में मैच जीतकर शुरुआत की है। इस राउंड का पहला मैच पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में बुधवार को खेला गया। इस मैच को बाबर आजम की कप्तानी वाली पाकिस्तान टीम ने सात विकेट से जीत लिया। अब पाकिस्तान की टीम का सुपर चार राउंड में दूसरा मैच दस सितंबर को भारतीय टीम से होगा। रोहित शर्मा की कप्तानी वाली भारतीय टीम का सुपर चार में यह अपना पहला मुकाबला होगा। भारतीय टीम से मुकाबले से पहले पाकिस्तान की यह मनोबल बढ़ाने वाली शानदार जीत रही है। दरअसल दोस्तों, मैच जीतने के लिए पाकिस्तान टीम के सामने एक सौ चौरानवे रनों का आसान टारगेट था, जिसे टीम ने तीन विकेट गंवाकर उनचालीस पॉइंट तीन ओवर में ही हासिल कर लिया। पाकिस्तान की तरफ से दो फिफ्टी लगी। ओपनर इमाम उल हक ने चौरासी गेंदों पर अठहत्तर रन की धांसू पारी खेली। उन्होंने चार चौके, चार छक्के और पांच चौके जमाए। इमाम के अलावा विकेटकीपर बल्लेबाज मोहम्मद रिजवान ने उनहत्तर गेंदों पर तिरसठ रनों की अर्धशतकीय पारी खेली, जबकि बांग्लादेश की ओर से कोई भी गेंदबाज पाकिस्तानी बल्लेबाजों को मुश्किल में नहीं डाल सका। तस्कीन अहमद, शोरफुल इस्लाम और मेहंदी हसन मिराज ने एक एक विकेट लिया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चंद्रयान तीन की सफलता से मोटिवेशन, अब ऑस्ट्रेलिया भी भेजेगा अपना मून रोवर। जी हां दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया भी अब अपना मून मिशन भेजने की तैयारी कर रहा है। वह नासा के अर, अर्टेमिस मून मिशन के साथ अपना रोवर भेजेगा। यह मिशन 2026 तक पूरा होने की उम्मीद है। यह एक रोबोटिक रोवर होगा जो चांद की सतह पर मिट्टी यानी कि उसके रिगोलिथ की जांच पड़ताल करेगा। ऑस्ट्रेलिया स्पेस एजेंसी ASA ने इसकी घोषणा की है। दरअसल दोस्तों ASA यह मिशन नासा के पार्टनरशिप के साथ कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया अपने रोवर का डिजाइन खुद करेगा, खुद ही बनाएगा। ऑस्ट्रेलिया पूरी दुनिया में अपने रिमोट कम्युनिकेशन सिस्टम के लिए जाना जाता है, इसलिए वह रोवर से डायरेक्ट कम्युनिकेशन बिठाने का प्रयास भी करेगा। दोस्तों इस रोवर को एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स के स्टारशिप या फॉल्कन हेवी रॉकेट से चांद पर भेजा जाएगा। मिट्टी का सैंपल लेने के बाद नासा इस सैंपल से ऑक्सीजन निकालने का प्रयास करेगा ताकि भविष्य में चांद पर जब इंसान रहे तो वहां की मिट्टी से ऑक्सीजन निकाला जा सके, इसका इस्तेमाल किया जा सके। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जवान ने रिलीज से पहले बॉक्स ऑफिस पर लगा दी हाफ सेंचुरी, तोड़ दिया पठान का रिकॉर्ड, छाप डाले इतने करोड़। जी हां दोस्तों, सुपरस्टार शाहरुख खान की फिल्म जवान बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाने के लिए तैयार है। रिलीज से पहले इस मूवी ने गदर काट दिया है। एडवांस बुकिंग में फिल्म की छप्पर फाड़ टिकटें बिक चुकी है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, आपको यह जानकर हैरानी होगी किंग खान की अगली फिल्म जवान ने रिलीज से पहले ही पचास करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर ली है। यहां तक कि पठान का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। फिल्म ट्रेड एनालिस्ट मनोबाला विजय बाला ने शाहरुख खान की फिल्म जवान की एडवांस बुकिंग को लेकर ताजा जानकारी दी, जिसमें चौंकाने वाला आंकड़ा सामने आया। उनके अनुसार भारत में पहले दिन के लिए जो एडवांस बुकिंग हुई है उससे जवान की बत्तीस पॉइंट सैंतालीस करोड़ रुपए की कमाई हो गई। वहीं ओवरसीज कलेक्शन अठारह पॉइंट सत्तर करोड़ रुपए है। इस, इस समय किंग खान की जवान ने रिलीज से पहले ही एडवांस टिकटों की बिक्री से इक्यावन पॉइंट सत्रह करोड़ रुपए का बिजनेस कर लिया है। इतना ही नहीं, पहले दिन के लिए एडवांस टिकटों की बिक्री के मामले में जवान ने भारत में पठान को भी पीछे छोड़ दिया है। मल्टीप्लेक्स चेन में ही फिल्म की तीन लाख इक्यानवे हजार टिकट बिक चुकी हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, विश्व कप टीम का हिस्सा नहीं बन पाने वाले अश्विन का पहला बयान आया सामने, दिया खास संदेश। जी हां दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम के अनुभवी स्पिनर रविचंद्रन अश्विन को कप्तान रोहित शर्मा और मुख्य चयनकर्ता अजीत आगरकर ने मंगलवार को विश्व चैंपियनशिप यानी कि विश्व कप 2023 के लिए टीम की घोषणा में शामिल नहीं किया। भारत कुलदीप यादव, रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल के रूप में तीन स्पिन विकल्पों के साथ गया, जबकि कुलदीप एकमात्र विशेषज्ञ स्पिन गेंदबाजी विकल्प थे। अक्षर और जडेजा टीम के लिए ऑलराउंडर विकल्प हैं, जबकि अश्विन टेस्ट क्रिकेट में टीम के लिए मुख्य आधार रहे हैं। उन्होंने अपना आखिरी वनडे जनवरी 2022 में खेला था। टीम की घोषणा के बाद अश्विन ने भारतीय क्रिकेट टीम के लिए एक विशेष संदेश पोस्ट करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया। दरअसल दोस्तों उन्होंने लिखा, अच्छा जाओ लड़कों, घरेलू विश्व कप हमेशा विशेष होता है और आइए हम सभी इसे घर लाने के लिए उनका समर्थन करें। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा शतक किसने लगाए हैं? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं उस बल्लेबाज का नाम जिसने कि क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा सेंचुरीज लगाई है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में उनका नाम लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चले जाते हैं लकी विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।